Back to my YouTube channel GYAN Tech Series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप पेटीएम यूज़ करते हैं और पेटीएम पर जब अपना अकाउंट लॉगिन करते हैं, लॉगिन करने के बाद जो वन टाइम पासवर्ड आता है आपके मोबाइल पर वो नहीं आ पाता है, तो आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे फिक्स करना है आपको अपने ओटीपी को, कि ओटीपी आपका आपके अपने मोबाइल पर आना स्टार्ट हो जाए। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने ओटीपी को फिक्स करेंगे। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने बता दो, आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल कलर की सब्सक्राइब को दबा के चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बगल में नोटिफिकेशन घंटी होगी इसको ऑल करके प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। हम आ जाते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहले मैं जाता हूं अपने पेटीएम के एप्लीकेशन पर। जैसे आप पेटीएम के एप्लीकेशन को करेंगे ओपन, ओपन करने के बाद लेफ्ट साइड में ऊपर आपको एक लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करना है और आपको लॉगिन टू कंटिन्यू में क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन टू कंटिन्यू में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपने अकाउंट को लॉगिन करने के लिए अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना होगा। यहाँ पर फटाफट से अपना मोबाइल नंबर डालूंगा। डालने के बाद प्रोसीज टू सिक्योर में करूँगा, फिर यहाँ पर मैं अलाउ में क्लिक करूँगा, फिर अलाउ में क्लिक करूँगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि लोडिंग होना स्टार्ट हो चुकी है। जैसे ही लोडिंग होना स्टार्ट हो जाएगी, यहाँ पर देखेंगे कि आपको यहाँ पर एक वन टाइम पासवर्ड भेजा जाएगा। पासवर्ड भेजा गया है, देख सकते हैं ये नंबर पर लिख गया है इंटर वन टाइम पासवर्ड, लेकिन मेरे नंबर पर पासवर्ड नहीं गया है। तो इसका फिक्स कैसे करना है, इसके लिए आपको बैक होके वापस आ जाना है अपने होम स्क्रीन पर। अब आपको आ जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पर। जैसे आप अपने मोबाइल की सेटिंग पर आ जाएंगे, यहाँ पर आपको बहुत सारी सेटिंग देखने को मिल जाएगी। आपको करना क्या है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स का, ऐप्स में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा जाएंगे नीचे, यहाँ पर देखेंगे कि आपका पेटीएम का एप्लीकेशन कहाँ पर है। ये रहा पेटीएम का एप्लीकेशन। यहाँ पर आपको सबसे पहले जाना है स्टोरेज पर। स्टोरेज में जाने के बाद आपको यहाँ पर पहले से पहले क्लियर डाटा पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लियर डाटा पर क्लिक करेंगे, बैक होके वापस आ जाएंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज का, फिर आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लियर डाटा जैसे आप क्लियर कर देते हैं, करने के बाद नीचे जाएंगे, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा परमिशंस का, यहाँ पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देख सकते हैं सारी परमिशन को यहाँ से आपको कर देना है इनेबल। जैसे ही इनेबल कर देंगे, इनेबल करने के बाद बैक होके वापस आ जाएंगे अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। फिर आप अपने पेटीएम एप्लीकेशन को दोबारा से ओपन करेंगे। जैसे आप यहाँ पर अपने पेटीएम एप्लीकेशन को दोबारा से ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पर फिर आपका पेटीएम का होम पेज आ चुका है। फिर ऊपर आप लेफ्ट पर साइड में जाके थ्री लाइन में क्लिक करेंगे। जैसे आप थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे फिर आपको वही प्रोसीड करना है लॉगिन वाला आइटम। यहाँ पर लिखा है welcome to login Paytm. Paytm में यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिर से फिल करना है। पेटीएम में मोबाइल नंबर फिल करने के बाद सिंपली से प्रोसीड सिक्योरिटी में फिर से दोबारा क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपको ध्यान देना है कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर फिर ओटीपी भेजेगा। आज इस बार आपका जो ओटीपी था वो फिक्स कर दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरे मोबाइल पर ओटीपी आ चुका है। यहाँ पर मैं ओटीपी को डाल देता हूँ। ओटीपी डालने के बाद सिंपली मैं कंफर्म में।